आप सभी ने भारतीय नोटों को तो जरूर देखा होगा, क्योंकि आप सभी जो भी मुझे सुन रहे हैं जरूरन वे भारतीय ही होंगे। तो आप लोगों ने सारी नोटों में एक चीज महसूस की होगी कि उसमें Mahatma Gandhi की फोटो अनिवार्य रूप से दिखाई देती है। तो क्या यह फोटो Mahatma Gandhi का जो चित्र है यह शुरू से मौजूद था भारतीय नोटों में या बाद में ऐड हुआ, किस तरह से ऐड हुआ, उसके पीछे की क्या कहानी रही, क्या होता है नोट में डिजाइन करने का एक समिति होती है, बोर्ड होता है या कोई संस्था होती है, इन सारी बातों को हम विस्तार से समझेंगे आज के हमारे इस खबर में। तो आप जैसा कि देख सकते हैं भारतीय नोटों पर Mahatma Gandhi के चित्र की कहानी है, इसी पर हम आज पूरी की पूरी चर्चा करने वाले हैं। तो यह जो खबर है इसको हम विस्तार से समझेंगे कि आखिर यह खबर है तो अभी क्यों है, यानी कि चर्चा में क्यों है। उसके बाद स्वतंत्र भारत में जो बैंक नोट हैं वे कब से शुरू हुए, उसके बाद हम जानेंगे कि 1950 के बाद भारत के नोटों में कुछ प्रयोग किए गए तो वे प्रयोग क्या-क्या थे डिजाइन के रूप में। उसके बाद हम जानेंगे कि भारत के नोटों में Mahatma Gandhi हमें कब दिखाई देते हैं, और साथ में हम यह भी जानेंगे कि Mahatma Gandhi का यह जो चित्र है वह कब से अंकित हुआ और यह स्थायी रूप से कब अंकित हुआ। इसके अलावा हम जानेंगे कि कौन तय करता है नोटों के डिजाइन, यानी कि जो नोट हम भारतीय नोट हम देखते हैं उसका जो भी डिजाइन है वह तय किस प्रकार से होते हैं, किस आधार पर तय होते हैं। और उसके बाद हम जानेंगे कि बैंक नोट पर जो चित्र है Mahatma Gandhi का उसकी जगह पर किसी और के चित्र को शामिल करने की क्या कोई मांग हो रही है या नहीं हो रही है, उसको समझेंगे आखिर ऐसा क्यों है। और अंत में एक अभ्यास प्रश्न। तो देखिए, the story of Mahatma Gandhi spotted on Indian bank notes. खबरों की फेहरिस्त में एक खबर यह भी रही एक दो दिनों में अभी चर्चा में। चर्चा में होने की क्या वजह थी? चर्चा में होने की वजह थी कि Mahatma Gandhi की एक सौ चौवनवीं जयंती 2 अक्टूबर को मनाई गई। आपको पता ही होगा, अक्टूबर की 2 तारीख को अठारह सौ उनहत्तर में Mahatma Gandhi का जन्म हुआ था गुजरात के पोरबंदर में, और इनकी एक सौ चौवनवीं जयंती 2023 में 2 अक्टूबर को मनाई गई। अब बात आती है कि बहुत सारे आयामों पर Mahatma Gandhi के विचारों से लेके उनके जो उन्होंने कार्य किए, जो उनका एक तरीका रहा, उस सारे तरीकों पर, उनके सारे विचारों पर चर्चा हुई और उसमें से एक आयाम निकल कर आया नोट का। इस पर भी चर्चा हुई कि Mahatma Gandhi की फोटो क्यों है, कब से है और इसके पीछे की वजह क्या है। बहुत सारी बातों को इसमें हम समझेंगे। इसी वजह से खबर में है स्वतंत्र भारत के बैंक नोट को हम देख लेते हैं कि किस प्रकार से था। भारत जिस वक्त आजाद हुआ, आजाद हुआ का मतलब क्या है, 15 अगस्त 1947।
इस दौरान के बाद भी जो नोट आरबीआई जारी कर रही थी, वह नोट थे आज़ादी के बाद किंग जॉर्ज सिक्स्थ के, ब्रिटेन के राजा थे। अब इन नोटों में इनकी फ़ोटो हमें यहाँ पे आप देखिए, किंग जॉर्ज सिक्स्थ की फ़ोटो में हमें भारत के रिज़र्व बैंक ऑफ़ इंडिया देखिए लिखा हुआ है और यह पाँच रुपए का नोट है, किंग जॉर्ज सिक्स्थ इसमें दिखाई दे रहे हैं। आज़ादी के बाद इसी तरह के नोट आ रहे थे। लेकिन फिर उसके बाद भारत सरकार ने उन्नीस सौ उनचास में एक रुपए के नोट का डिज़ाइन तैयार किया और जिसमें उन्होंने क्या तय किया कि यहाँ पर किंग जॉर्ज की जगह पे कौन होंगे? अशोक स्तंभ होंगे। ये कहाँ के हैं? सारनाथ का अशोक स्तंभ है। अब यहाँ पे देख लीजिए, उन्नीस सौ उनचास में सारनाथ का अशोक स्तंभ भारतीय नोट में शामिल किया गया। एक तथ्य तो हमें यह मिलता है और उसके बाद स्वतंत्र भारत के लिए प्रतीकों को चुना जाना था। यह बात आरबीआई ने कुछ वर्ष पहले अपने वेबसाइट पर अपडेट किया कि उस दौरान जो भी चर्चाएँ हुई आरबीआई के बोर्ड में, उन सारी बातों बातों के एक निष्कर्ष को उसने यहाँ पर रखा और बताया कि यह शुरू में महसूस किया गया था। जब यह एक रुपए का डिज़ाइन आने वाला था, इसके पहले ही चर्चा आरबीआई में जब बहुत सारी चर्चाएँ हुई तो उसमें यह निर्णय निकला कि हम राजा की फ़ोटो को हटाने के बाद Mahatma Gandhi की फ़ोटो लगा देते हैं। इस पर काफ़ी बातचीत हुई थी, लेकिन अंतिम में जो आम सहमति बनी वह इस पर बनी कि राज, जो सारनाथ है, सारनाथ का जो अशोक स्तंभ है, उसको लगाना ज़्यादा बेहतर होगा। अब आपको पता ही है, सारनाथ का अशोक स्तंभ बहुत पुराना है। अशोक ने उसको बनवाया था 250 ईसा पूर्व के आसपास लगभग बनवाया था। और यह जो है, आप देखिए तो इसमें नोट में तो हमें तीन शेर दिखाई देते हैं, लेकिन वास्तविक में इसमें कितने शेर हैं? तो चार शेर हैं, ये तो आपको पता ही है। नीचे आप देखिए नोट में दो जानवर ही दिखाई देते हैं। बीच में तो यह आपको देख सकते हैं, ये चक्र है, और बाईं तरफ़ यहाँ पर आप देखेंगे तो भागते हुआ घोड़ा और सांड। अब यहाँ पे देखिए नीचे यहाँ पर इस जगह पर लिखा हुआ है सत्यमेव जयते। मुंडकोपनिषद से लिया गया है, मोटी सी जानकारी है। अब देखिए आगे की बात, 1950 के बाद क्या किया गया? 1950 से ही शुरू करते हैं। 1950 में भारत सरकार ने जो अपने दो, पाँच, दस और सौ रुपए के मूल्य वर्ग के नोट जारी किए, उसमें भी आप उन्नीस सौ उनचास में जो डिज़ाइन तैयार किया था एक रुपए के नोट के लिए, उसी को आगे जारी रखा और अशोक के जो अशोक स्तंभ है वह देखिए आप देखने को आपको मिल सकता है। उसके बाद देखिए अब यह था कि पीछे की तरफ़, नोट के पीछे की तरफ़ भी कोई चित्र रूपांकित करना था, तो उसमें किसे रखा जाए, तो यह तय किया गया कि शुरुआत के वर्षों में जानवरों को रखा गया, जैसे कि बाघ, सांभर, हिरण, इस तरह के जीव जंतु रखे गए। लेकिन धीरे धीरे और उसमें सोच में परिवर्तन आया और सत्तर के दशक में हुआ कि कृषि से जुड़े हुए कुछ चीजें हम दिखाएंगे, जैसे कि हम ये दिखाएंगे कि कृषि के लिए क्या प्रयास किए गए, तो उसमें हम दिखा सकते हैं खेती दिखा सकते हैं, चाय की पत्तियां दिखा सकते हैं, ये सब दिखाया गया, वही बता रहा हूं, दिखा सकते हैं वाली बात नहीं है। अब यहां पे देखिए अस्सी के दशक में भी कुछ परिवर्तन किए गए। अस्सी के दशक में किया गया कि जो वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति भारत में है उससे जुड़ी हुई कुछ कोई चिन्ह है, कोई चित्र है, तो उसे हम शामिल करें। तो उसमें शामिल क्या किया गया आप देखिए, तो दो रुपए के नोट पर आर्यभट्ट उपग्रह शामिल किया गया, पांच रुपए पर कृषि मशीनीकरण शामिल किया गया, बीस रुपए पर कोणार्क व्हील, ये सब शामिल किए गए। तो ये तो कुछ उदाहरण है, इससे ज्यादा ही चीजें थी जो शामिल की गई जो यहां पर मौजूद नहीं है। अब बात आती है अस्सी के दशक के बाद, फिर आता है आगे का समय उन्नीस सौ उनहत्तर, थोड़ा पीछे चलते हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में Mahatma Gandhi की जो जयंती बनाई गई, उस वक्त Mahatma Gandhi की सौवीं जयंती थी और इस सौवीं जयंती पर आरबीआई ने तय किया कि Mahatma Gandhi के नोटों की एक विशेष श्रृंखला निकाली गई, जारी की गई। तो इस विशेष श्रृंखला को जारी करने के दौरान वहां के गवर्नर थे एल के झा। अब एल के झा ने जो नोट जारी की Mahatma Gandhi सीरीज की, उसमें Mahatma Gandhi तो दिख ही रहे हैं और साथ में Mahatma Gandhi के पीछे उसी चित्र में सेवाग्राम आश्रम दिख रहा है जो कि महाराष्ट्र के वर्धा में है। साबरमती आश्रम के बाद अपने आप में एक यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण आश्रम है। तो अब यहां पर बात आती है कि Mahatma Gandhi श्रृंखला की, Mahatma Gandhi की पहली बैंक नोट जो जारी हुई उन्नीस सौ उनहत्तर में जारी हुई, लेकिन पूरी तरह से सभी नोटों में Mahatma Gandhi ने अभी स्थान प्राप्त नहीं किया था चित्र के रूप में, यह अभी आगे के समय में हुआ। उसके बाद लेकिन उन्नीस सौ सतासी में फिर से पांच सौ रुपए के नोटों की एक नई श्रृंखला जब शुरू की गई तो उसमें भी Mahatma Gandhi थे, लेकिन अभी भी सभी नोटों में Mahatma Gandhi नहीं आए थे। तो उसके बाद नब्बे का दशक आता है। अब यहां पे देखिए, जो आश्रम की मैंने आपसे बात की थी, आश्रम था सेवाग्राम। ये सेवाग्राम आश्रम आप देखिए पीछे की तरफ बैकग्राउंड में आपको सारा का सारा दिख रहा है, कहां पे है? महाराष्ट्र पे है। अब सवाल एक और आता है आपके सामने कि नब्बे के दशक के बाद क्यों ऐसा हुआ कि नई श्रृंखला शुरू हुई? Mahatma Gandhi को तो शामिल किया ही गया, लेकिन उस श्रृंखला में कुछ और चीजों को शामिल किया गया। और वे चीजें क्या थी? कुछ चिंताओं की वजह से। चिंता क्या थी कि नकली नोट बनाई जा सकती है, नई तकनीकी धीरे धीरे समय के साथ आ रही थी, तो उस वक्त जरूरी हो गया था कि डिजिटल प्रिंटिंग, स्कैनिंग, फोटोग्राफी जैसी तकनीकों से बचने के लिए नोट को भी अपडेट किया जाए।
और यही किया भी गया। एक बात और नोटिस की गई कि मानव जो चेहरा होता है उसको कॉपी करना मुश्किल होगा, लेकिन निर्जीव वस्तुओं को बनाना अपेक्षाकृत आसान होगा। तो नकली नोट अगर किसी को बनाने हैं तो वह निर्जीव वस्तुओं की, अभी तक जो चित्र थे वो निर्जीव थे, उनकी नकल करना आसान था, लेकिन Mahatma Gandhi को यहाँ पे शामिल कर दिया जाए तो यहाँ पर मुश्किल हो सकती थी। कोई भी होते, चाहे Mahatma Gandhi या कोई और चेहरा होता, मानव का चेहरा मुश्किल होता बनाना। तो Mahatma Gandhi का चेहरा क्यों शामिल किया? क्योंकि जो राष्ट्रीय अपील थी, राष्ट्रीय अपील का जो एक औसत कह सकते हैं, वह Mahatma Gandhi की तरफ था। अब देखिए 1996 में Mahatma Gandhi श्रृंखला आती है और उस श्रृंखला में जो नया अपडेट था, जैसे कि विंडो सिक्योरिटी थ्रेड आया। उसके अलावा गुप्त छवि, यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, लेटेंट इमेज, और दृष्टिबाधित जो थे उनके लिए एक खास तरह का प्रिंट होता था जिसको हम बोलते थे इंटेंग्लियो। अब ये क्या है, नोट में समझ लीजिए। जैसे ये सौ का नोट है। अब मैंने तीन बातें बताई हैं आपको। एक बात आपसे मैंने बताई विंडो सिक्योरिटी थ्रेड। अब विंडो सिक्योरिटी थ्रेड में जैसे ये सौ का नोट है तो आप देख रहे हैं यहाँ पे थ्रेड है, ये धागे की तरह ये बना हुआ है, लेकिन बीच बीच में देखिए गैप है। लेकिन इसको एक खास रोशनी में जब देखते हैं तो ये जो गैप होता है ये पूरा का पूरा भर जाता है। और इसमें दो बातें लिखी रहती हैं, एक तो लिखा रहता है इसमें भारत, और क्या लिखा रहता है, आर बी आई। इस विंडो सिक्योरिटी थ्रेड में भारत और आरबीआई लिखा रहेगा। पास से देखेंगे तो इस तरह से रहेगा, लेकिन जब आप लाइट से देखेंगे तो ये जो गैप है यह गैप भरा हुआ दिखाई देगा। अब बात आती है अगला कौन सा है, लेटेंट इमेज। अब देखिए इस सौ के नोट में यहां पे ये जो जगह है आपको खाली दिख रही है, लेकिन यहां पर कुछ छुपा हुआ है। इसी की वजह से इसको क्या कह देते हैं हिंदी में, गुप्त छवि। लेटेंट इमेज ज्यादा बेहतर है। अब इसको समझिए है क्या। जो सौ की नोट है सामने से ऐसे देखेंगे तो इस जगह पर कुछ नहीं दिखाई देगा, लेकिन आंखों के सामने हमारे नोट को हम इस तरह से रखें कि हम उसे ऊर्ध्वाधर नहीं, यानी कि ऊपर से नीचे ना देख रहे हो, या ऐसे भी हो तो ऐसे ना देख रहे हो, जबकि हम उसे क्षैतिज देख रहे हो। तो क्षैतिज में हम जैसे नोट ऐसे सीधा रखेंगे, हॉरिजॉन्टल देखेंगे, तो यहां पर यह जो स्थान है यहां पर हमें सौ की नोट है तो सौ रुपए लिखा हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा एक और सुविधा आई, यह थी इटैलिंगियो। अब ये खास तरह की प्रिंटिंग है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक सौ रुपए जो लिखा हुआ है, भारतीय रिजर्व बैंक लिखा हुआ है, ये सारी चीजें, ये सब की सब बहुत सारी चीजें और भी इसके अलावा एक खास तरह से उभरी हुई प्रिंटिंग में रहती हैं। तो जो दृष्टिबाधित होते हैं उनके लिए पहचान करना थोड़ा सा आसान हो जाता है। तो ये उन्नीस सौ छियानवे में Mahatma Gandhi सीरीज के साथ शुरू हुआ। लेकिन सवाल अभी भी आता है कि अब हम जिस नोट को देखते हैं, देखिए 1969 में जो नोट आई थी उसमें Mahatma Gandhi आज वाले Mahatma Gandhi की तरह नहीं दिखते हैं, जो आज की नोटों में हमें वो चित्र दिखाई देता है। वह चित्र दिखाई दिया उन्नीस सौ छियानवे की श्रृंखला में, और उन्नीस सौ छियानवे की श्रृंखला का वह चित्र आज भी मौजूद है जो यह है। अब इसकी सच्चाई क्या है? इसकी सच्चाई यह है कि 1946 में ली गई एक तस्वीर का कटआउट है, और यह तस्वीर कहां से ली गई थी? ब्रिटिश राजनेता Lord Frederick William Pethick Lawrence, जो इनके बगल में है, इन्हीं के साथ ये Mahatma Gandhi खड़े हुए थे और इस फोटो को इसका कटआउट लिया गया और नोट में यही कटआउट लगाया गया। इसे क्यों लिया गया? इसको लेने की वजह थी कि ऐसा माना गया कि Mahatma Gandhi की जो मुस्कान है सबसे उपयुक्त मुस्कान है। इस फोटो को किसने खींचा और इस फोटो को किसने तय किया, यह नाम अभी भी जाहिर नहीं हो पाया है, इसकी जानकारी अभी भी नहीं है। अब सवाल आता है एक कि कौन तय करता है नोटों का डिजाइन। तो देखिए, नोटों के डिजाइन के लिए आरबीआई का मुद्रा प्रबंधन विभाग है जो नोट डिजाइन के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है। लेकिन आरबीआई और भारत सरकार के बीच में तय होता है। केंद्रीय बैंक यानी कि आरबीआई और केंद्र सरकार से डिजाइन के लिए मंजूरी लेनी होगी। तो जैसे कि आरबीआई का मुद्रा प्रबंधन विभाग है, नोट डिजाइन कुछ बनाएगा, लेकिन उसे मंजूरी लेनी होगी अभी आरबीआई से, फिर उसके बाद भारत सरकार से। तो यह किस प्रकार से होगा, उसके लिए कानून है आरबीआई अधिनियम 1934 में, उसमें एक धारा है 25, जिसके अनुसार यह कहा गया है कि जो बैंक नोटों का डिजाइन, रूप और सामग्री है ऐसी होगी जिसे केंद्रीय बोर्ड द्वारा की गई सिफारिशों पर विचार करने के बाद केंद्र सरकार द्वारा अनुमोदित किया जा सकता है, ऐसा कैसा लिखा हुआ है इस कानून में। तो अंतिम रूप से देखा जाए तो भारत सरकार यानी कि केंद्र सरकार ही इसे अनुमोदित करती है। लेकिन देखा जाए तो नोट डिजाइन सबसे पहले कौन करता है? मुद्रा प्रबंधन विभाग। तो ये सारी बातें हैं। अब एक बात आती है यहां पे, बैंक नोटों पर दूसरों को शामिल करने की एक मांग चली है। वह मांग क्या है समझिए। अक्टूबर 2022 में यानी कि पिछले साल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, उनके द्वारा मांग की गई कि जो भगवान गणेश हैं और देवी लक्ष्मी हैं उनकी तस्वीरें भारतीय नोटों में शामिल की जाएं। उसके पहले भी हुआ है ऐसा। 2014 में रविंद्रनाथ टैगोर और उसके अलावा राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम की फोटो लगाने की बात भी कही गई। लेकिन उसी दौरान जो तत्कालीन वित्त मंत्री थे अरुण जेटली, उनके द्वारा यह साफ कह दिया गया कि यह मांग पूरी नहीं होगी। उसके बाद उन्होंने एक बात बताई।
कि जो समिति है, आरबीआई द्वारा गठित समिति है, उसने निर्णय लिया है कि Mahatma Gandhi से बेहतर कोई अन्य व्यक्तित्व भारत के लोकाचार का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता है। यह बोर्ड के द्वारा, समिति के द्वारा बताया गया। तो समिति किसकी थी? आरबीआई द्वारा गठित समिति थी और यह बात किस तरह ने बताई? तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली द्वारा बताई गई। और अभी भी जो मांगे की जाती हैं उसे स्वीकार अभी तक नहीं किया गया है। अब आगे आने वाले समय में देखते हैं क्या बदलाव होते हैं या यथावत स्थिति बनी रहती है। अब एक अभ्यास प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में Mahatma Gandhi सीरीज की नोटों को आरबीआई ने जारी किया? 1947, 1950, 1969 और 2016। आप अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आप उत्तर देते हैं तो हमें और बेहतर करने की प्रेरणा मिलती है। जल्दी मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें।